अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों। दोस्तों केस स्टडी बाय स्टूडेंट के अंदर हम लोग नए नए वीडियोस जो हैं वो डाल रहे हैं और स्टूडेंट का वर्क डाल रहे हैं और आप लोगों से बहुत ही अच्छा सपोर्ट हमको मिल रहा है, उसके लिए सबसे पहले तो सबका धन्यवाद। दूसरी चीज़ कि आज का जो वीडियो है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये एक रेडमी का मॉडल है, Redmi Note twelve five G, और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो secondary shorting का है। जनरली प्राइमरी shorting के अंदर तो जो स्टूडेंट है वो बहुत इजीली वर्क कर लेते हैं, लेकिन कई कई स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि सेकेंडरी में थोड़ा उनको और भी नॉलेज मिले तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि कहीं कहीं पे secondary shorting के अंदर स्टूडेंट लोग फंसते हैं। तो आज का जो केस स्टडी है वो एक्चुअल में आ, कोई स्टूडेंट का तो नहीं है, लेकिन ये मेरी ऑफिस पे ही जो मेरे यहाँ पे जो मेरे कलीग्स हैं, जिसमें मितेश सर और अली सर, जिन्होंने ये फॉल्ट को सॉल्व किया था और मुझे अच्छा लगा कि ये आप लोगों को हेल्पफुल हो सकता है, इसलिए मैंने जो उसका प्रॉब्लम था वो वापस वैसे का वैसा कर दिया और फिर हमने इसका वीडियो बनाया ताकि आप लोगों को इससे कुछ नॉलेज मिल सके, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस जो है वो आगे भी मिलते रहेंगे और आपका सपोर्ट मुझे आशा है कि वो भी हमेशा मिलता रहेगा। दूसरी चीज़ के दोस्तों, हम लोग ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह की ट्रेनिंग चलाते हैं। अगर आपका हैंड स्किल मजबूत है, यानी कि आपकी हैंड स्किल एकदम प्रॉपर है, तो आपको ऑफलाइन आने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं गारंटी लेता हूँ कि मेरा जो ऑनलाइन कोर्स है, जो कि तकरीबन मैं पहले ये बोलता था कि हंड्रेड प्लस our का है, लेकिन तकरीबन डेढ़ सौ घंटे का कोर्स ऑलरेडी हो चुका है और अभी रिसेंटली कुछ नए मॉडल जो है वो नेक्स्ट वीक में मैं अंदर अपलोड करने वाला हूँ स्कीमेटिक के अंदर, मेरे कोर्स के अंदर, जिसके अंदर जो नए मॉडल्स की जो नई आई सी है उसके अंदर क्या क्या चेंजेस आया है वो सारी चीज़ें मैं उसमें डालने वाला हूँ। दूसरी चीज़ के आ, हमारा जो कोर्स है वो लाइफ टाइम के लिए है, आ, तो ऐसा नहीं है कि आपने एक बार कोर्स ले, ले लिया तो फिर आगे आपको अपग्रेड होने के लिए कहाँ, जनरली ये प्रॉब्लम रहता है लोगों को कि अपग्रेड होने के लिए फिर वापस से आपको क्लास ज्वाइन करने पड़ते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। आपको कोई अपग्रेड क्लास ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारे वीडियोस आप देखते रहिए जो कि एनिमेटेड तरीके से हमने बनाए हुए हैं, और उस वीडियो को देखकर ही आप अच्छा खासा नॉलेज जो है वो ले सकते हो। तो दोस्तों ज़्यादा बात ना करते हुए देखते हैं आज का वीडियो और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय सबको।
तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, ये एक रेडमी का मोबाइल है और नोट ट्वेल्व फाइव जी, और इसको हम डीसी मशीन के साथ कनेक्ट करते हैं तो ये क्या दिखाता है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर हम इसको डीसी मशीन से कनेक्ट कर दिया है और जब हम इसकी पावर की को प्रेस करेंगे तो ये कितना रीडिंग लेता है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए ये जो है ये पाँच सौ के आसपास रीडिंग जाता है और जैसे ही पावर की को हम छोड़ते हैं तो ये जो है वो ज़ीरो हो जाता है। देखो ज़ीरो हो गया। तो कहने का मतलब इसको हमने दो तीन बार चेक किया है और दूसरी बार भी हम चेक करेंगे। देखिए फिर ये गया, फिर ज़ीरो। जैसे जैसे हम पावर की को दबा के रखते हैं जब तक उसका जो रीडिंग है वो पाँच सौ मिली एम्पियर तक जाता है उसके आसपास, और फिर जैसे ही स्विच को हम रिलीज़ करते हैं तो ये ज़ीरो ज़ीरो हो जाता है। यानी कि ये डेफिनेटली ऐसे देखा जाए तो ये सेकेंडरी लाइन का ही शॉर्टिंग है। और अब हम इसको देख लेते हैं बोर्ड के अंदर, पहले हम रैंडमली चेक कर लेते हैं। देखिए बक कॉइल की वैल्यू आ रही है, उसका दूसरे सिरे पे भी आ रही है, यहाँ भी आ रही है, उसके दूसरे सिरे पे भी चेक कर लेते हैं हम। देखिए यहाँ भी आ रही है, ये वाली कॉइल पे भी आ रही है, रीडिंग कम है लेकिन सही है, ठीक है। यहाँ पे भी रीडिंग आ रही है लेकिन सही है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे भी रीडिंग आ रही है। बेसिकली ये दोनों कॉइल मेरे ख्याल से एक साथ कनेक्टेड होगी, जो मोडेम या कोर वगैरह की होगी। तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे भी रीडिंग जो है वो आ रही है। उसके दूसरे छोर पे देख लेते हैं हम, तो वहाँ पे भी आ रही है। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे ज़ीरो टू आ रहा है, यानी कि ग्राउंड है। दूसरी साइड देख लेते हैं, ये भी ज़ीरो टू दिखा रहा है। आगे वाली देख लेते हैं हम, ये ओके है। एक लास्ट बची है उसको भी हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी रीडिंग आ रही है, अंदर की साइड भी आ रही है, यानी कि ये सारी लाइनें ओके है। एक वाला कॉइल ही सिर्फ हमारा जो है फर्स्ट नंबर का हमने जो पहले देखा मतलब वही वाला जो है हमारा शॉर्ट है, तो उसको हम देख लेते हैं एक बार, हम फिर से चेक कर लेते हैं ताकि हमें तसल्ली हो जाए कि हमने कहाँ पे शॉर्टिंग फाइंड किया था। ये वाली भी ओके है। ये वाली जो कॉइल है यहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा है दोनों साइड पे, यानी कि डेफिनेटली ये वाली कॉइल जो है ये शॉर्ट है। अब ये आईसी के अंदर भी शॉर्टिंग हो सकती है या इसके आउटपुट में भी हो सकती है। तो इस कॉइल को अगर हम बोर्ड में से हटा देते हैं और फिर हम अगर चेक करते हैं तो हमें प्रॉपरली पता चलेगा कि आईसी की साइड शॉर्टिंग है या आउटपुट में शॉर्टिंग है, ठीक है। क्योंकि जनरली आईसी से जो निकलेगा वो इस कॉइल का इनपुट बनेगा और इस कॉइल से जो आउटपुट निकलेगा वो बाकी सबके लिए इनपुट बनेगा। तो यहाँ से बेसिकली हमको कॉइल हम हटा देंगे तो आईसी की साइड शॉर्टिंग है या कहीं और शॉर्टिंग है ये हम पता लगा लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कॉइल को रिमूव करते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई कर देते हैं हम, पहले थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई कर दिया।
तो ये कॉयल जो है हमारी रिमूव हो गई है। अब हम इसके जो पैड है वहाँ पे चेक करेंगे, लेकिन पहले इसको कूलिंग फैन से थोड़ा हम पीसीबी को ठंडा कर देते हैं और फिर बाद में जो है हम इसकी पैड वैल्यू लेंगे, क्योंकि जब बोर्ड हीट होता है तब पैड वैल्यू उसकी नहीं लेनी चाहिए हमें। ये हमने फैन को हटा दिया, बोर्ड ठंडा हो गया है, आईसी भी ठंडी हो गई है। तो अब हम इसका पैड वैल्यू लेंगे कि यहाँ पे कौन सी साइड शॉर्टिंग है, यानी कि आईसी की साइड शॉर्टिंग है या उसके आउटपुट में है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे फोर जीरो एट यानी कि आईसी की साइड जो है हमारा जीआर कंप्लीट आ गया, यानी कि इसका आउटपुट ही शॉर्ट है, यानी कि आउटपुट की लाइन इसकी कहाँ जाती है वो अब हमें स्कीमेटिक से देखना है। तो दोस्तों जैसे हमने देखा कि यहाँ पे जो ये हमारी आईसी है उसके बगल में एक बक कॉइल लगी हुई है जो शॉर्ट है। जनरली लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे कोई ना कोई वोल्टेज दे देते हैं और फिर वो शॉर्टिंग जो है वो सीपीयू और ईएमएमसी को भी डैमेज कर सकता है। तो ऐसे कभी भी वोल्टेज नहीं देना है। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो ये लाइन है ये कितने वोल्टेज की है, कितना एम्पियर की है, और फिर वो हिसाब से हम अगर उस पर वोल्टेज देंगे तब वो बात जो है वो सही है। उससे ज़्यादा अगर हम वोल्टेज अगर दे देते हैं, क्योंकि यहाँ से जो बक लाइनें निकलती है वो कई बार सीपीयू वगैरह में जाती होती है, तो जिसकी वजह से हमारा फ़ोन जो है वो परमानेंटली डेड हो जाता है। तो ऐसा काम हमको नहीं करना है, हमको एकदम सेफ वर्क करना है। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये लाइन जो है वो एग्जैक्टली कहाँ कहाँ पे जा रही है। तो ये जो है इसकी कॉयल का नंबर है, क्योंकि यही हमने जो देखा था कि यहाँ पे इसका जो ये वाला सिरा है, ये मेरा कर्सर अगर आपको दिख रहा है तो ये वाला सिरा जो है यहाँ से आईसी के अंदर से यहाँ से लाइन इसकी आ रही है और यहाँ से जो इसका आउटपुट जो है वो यहाँ से निकल रहा है और जो आगे जा रहा है वो कहाँ कहाँ पे जा रहा है वो हम देख लेते हैं। तो पीसीबी के अंदर हमने लोकेशन फाइंड आउट कर लिया है, अब उसी को हम स्कीमेटिक के अंदर फाइंड करते हैं। तो स्कीमेटिक के अंदर भी मैंने ऑलरेडी जो है इसको फाइंड करके रखा हुआ है कि ये जो है ये यहाँ पे है, ये वाली जो कॉयल लगी हुई है L one three double one, ये वाली जो कॉयल है वो लगी हुई है और ये लाइन है we rake S seven की, और ये we rake S seven की लाइन जो है वो आगे जा रही है। हम पहले देख लेते हैं कि ये वाली आईसी का नंबर क्या है। इस आईसी का नंबर है P M six three seven five, तो ये आईसी का नंबर है और इसका पार्ट नंबर है यू बारह जीरो एक ई, यानी कि ये एक पावर आईसी है जिसमें से यहाँ से कई सारी बक वोल्टेज जो है वो आउटपुट कर रही है, ठीक है। उसमें से एक वोल्टेज जो है हमारा यानी कि एल वन थ्री डबल वन पे जो L V reg L seven वाला वोल्टेज है वो वोल्टेज यहाँ पे हमें आउटपुट में शॉर्टिंग दिखा रहा है, यानी कि ये जहाँ जहाँ भी जा रहा है उस जगह पे हमको देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पे तीन कैपेसिटर लगे हुए हैं, सी तेरह सैंतीस, सी तेरह अड़तीस और एक है सी तेरह उनचालीस। लेकिन ये वाला जो है ये एन सी है, यानी कि इसका कंपनी ने यूज़ नहीं किया है। तो ये दो कैपेसिटर जो है वो हमें देखने हैं कि इसका लोकेशन क्या है। तो सबसे पहले इसका लोकेशन हम देख लेते हैं। यहाँ पे हम आ जाते हैं वापस लेआउट के अंदर, यहाँ पे हमने इसका लोकेशन देख लिया कि ये कहाँ पे है। तो देखिए ये तीनों कंपोनेंट यहाँ पे, लेकिन ये वाला जो है थ्री नाइन वाला वो कंपनी ने यूज़ नहीं किया है, यानी कि यहाँ पे ये जगह खाली है, एन सी है। दो कैपेसिटर तो हमें मिल गए कि यहाँ पे है, तो ये दो कैपेसिटर जो है वो ये वाला है वन थ्री थ्री एट और वन थ्री थ्री सेवन। ये दो कैपेसिटर में से लाइन जो है ये आगे जा रही है। यहाँ पे लिखा हुआ है V reg S seven A और ये one point nine five two यानी कि तकरीबन दो वोल्टेज के आसपास की सप्लाई है। और इसका एम्पियर जो है वो है ढाई सौ मिली एम्पियर, यानी कि ये ढाई एम्पियर तकरीबन आउटपुट जो है यहाँ से निकाल रहा है, ठीक है। अब ये जा रहा है यहाँ से आगे, यहाँ पे लिखा हुआ है P M seven three five A जो एक दूसरी पावर आई सी इस फोन के अंदर लगी है, उसके लिए एल डी ओ सप्लाई बनाने के लिए इसको इनपुट किया गया है। और P M six three seven five L D O input ये भी यहाँ पे रेगुलेशन के लिए, इसके लिए भी इसको यूज़ किया गया है। तो हम देख लेते हैं कि ये लाइन जो है वो कहाँ कहाँ पे जा रही है। तो यहाँ से हमें सिंपली इसको सेलेक्ट करना है और हमें देखना है कि नेक्स्ट ये लाइन कहाँ पे जा रही है। ये हमारी जो आई सी है इसका नंबर याद रखिएगा, ये आई सी जो है हमारी ये है सिक्स थ्री सेवन फाइव और इसका पार्ट कोड है बारह जीरो एक ई, यानी कि बारह जीरो एक आई सी है ये। अब इसको हम करते हैं नेक्स्ट कि ये कहाँ जा रही है। तो देखिए यहाँ पे आ रही है, इसके अंदर ये आई सी कौन सी है, यू बारह जीरो एक, यानी कि यही वाली आई सी है जिसके अंदर ये वी रेग एस सेवन जो है वो यहाँ से इनपुट हुआ है। ये आई सी है P M six three seven five और यहाँ पे ये तीन जगह पे इसका इनपुट गया है, यानी कि हो सकता है कि ये आई सी अगर शॉर्ट हो गई हो, यानी कि इसका यहाँ पे इंटरनली बॉल अगर शॉर्ट हो गया है तो भी आपको वहाँ पे ये शॉर्टिंग दिखा सकता है। तो ये एक चीज़ हो सकती है, ठीक है। दूसरी चीज़ के उसके बीच में दो कैपेसिटर लगे हैं, अगर उसमें से कोई कैपेसिटर शॉर्ट हो जाएगा तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे जनरली कोई कंपोनेंट का यूज़ नहीं किया गया है, ये सीधे सीधी लाइन आ रही है, यहाँ पे कोई कंपोनेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आई है ये तीन जगह के लिए आई है। एक आपका बनेगा V D D L nine और एल इलेवन, यानी कि एल डी ओ सप्लाई जो आपके यहाँ पे बन रहे हैं जो एक से लेकर चौबीस है, उसमें से जो इसका एल नाइन और एल इलेवन है उसका ये इनपुट है। जब ये इनपुट मिलेगा तब ये एल डी ओ सप्लाई जो है वो आउटपुट में बनाएगी। ये सारी डिटेल जो है वो मेरे कोर्स के वीडियो के अंदर है, मैंने एक एक आई सी के बारे में समझाया है। तो जिन लोग ने आ, मेरा कोर्स लिया है उनको ये डिटेल पूरी जो है वो मालूम है। अदरवाइज जो है आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा कि क्योंकि मैं सारी लाइन यहाँ पे नहीं दिखाऊंगा, जो शॉर्ट है उसको ही मैं ड्राइंग करके आपको दिखा दूंगा। तो एक तो यहाँ पे L D O L nine और एल इलेवन के लिए गई है, एक गई है एल टेन, एल थर्टीन और एल फोर्टीन, यानी कि तीन एल डी ओ और बन रहे हैं यहाँ से, और एक लाइन गई है एल ट्वेल्व और एल सिक्सटीन के लिए। तो जनरली दो वोल्टेज के आसपास के जितने भी एल डी ओ है वो इसके आउटपुट में बनेंगे, यानी कि नौ, ग्यारह और फिर दस, यानी कि नौ, दस, ग्यारह, बारह भी है, तेरह भी है, चौदह भी है, पंद्रह नहीं है, सोलह है, ठीक है। तो ये इतनी एल डी ओ सप्लाई जो है वो इसके इनपुट मिलने से आपको बनेगी। हम देख लेते हैं इसका जो नौ से लेके ग्यारह वाला एल डी ओ है, नौ नौ तक का, उसके क्या क्या वोल्टेज इसके जो है वो अगर शायद लिखा हो यहाँ पे तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये यहाँ पे है, ये एल नाइन है, छह सौ मिली एम्पियर बनाएगा, लेकिन इसका वोल्टेज शायद यहाँ पे नहीं लिखा है, वोल्टेज यहाँ पे किसी के नहीं लिखे हुए हैं, ठीक है। तो बहरहाल ये दो वोल्टेज के आसपास के एल डी ओ बनाएगा डेफिनेटली, क्योंकि इसका इनपुट जो है वो दो वोल्टेज का है, तो दो वोल्टेज के आसपास का, हाँ सॉरी यहाँ पे लिखा है वन पॉइंट एट बन रहे हैं सारे। देखिए एल नाइन जो है ये भी वन पॉइंट एट है, वन पॉइंट एट है, ये सारे के सारे वन पॉइंट एट है, ठीक है। तो कहने का मतलब कि इसके मिली एम्पियर बहुत कम होते हैं। देखिए कई बार कुछ स्टूडेंट जो है वो एल डी ओ सप्लाई में शॉर्ट होता है तो वहाँ पे पाँच एम्पियर दे देता है, लेकिन ये डेढ़ सौ मिली एम्पियर, ये छह सौ मिली एम्पियर, ये तीन सौ मिली एम्पियर, यानी कि आधे एम्पियर से भी कम वोल्टेज जो है इसका निकलता है। और ये लाइन जो है वो कभी कभी जा रही होती है सी पी यू में, और जब वहाँ पे आप फाइव एम्पियर अगर दे देते हो, वन पॉइंट एट ही देते हो वोल्टेज तो, लेकिन ये एम्पियर इसकी, ये हाई कैपेसिटी है इसकी, इससे ज़्यादा एम्पियर ये थोड़ा बहुत सहन कर पाएगा, उससे ज़्यादा एम्पियर अगर आप देते हो ऐसा शॉर्टिंग के अंदर तो आपको प्रॉब्लम होती है। तो कई बार इसकी वजह से आपका फ़ोन जो है वो परमानेंटली डेड हो जाता है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ये यहाँ पे सप्लाई आ रही है तीन एल डी ओ बनाने के लिए, तो ये हमने देख लिया यहाँ से, ठीक है। अब हम देखते हैं कि और आगे ये कहीं और कहीं जा रही है क्या नहीं जा रही, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक तो ये चीज़ हो सकती है कि यही six three seven five I C है, इसका अगर यहाँ पे कोई बॉल अगर जो शॉर्ट हो गया हो तो भी आपको वहाँ पे शॉर्टिंग दिखेगा, यानी कि पहला डाउट हम कर सकते हैं इस आई सी पे सिक्स थ्री सेवन फाइव पे। और इससे आगे हमने दो कैपेसिटर देखे जहाँ पे भी हमें डाउट था। इसके अलावा एक लाइन जो है वो यहाँ पे आ रही है, देखिए यहाँ पे आ रही है V D D L four बनाने के लिए। ये आई सी है यू पंद्रह जीरो एक, इसका पार्ट कोड है, ठीक है। और इस आई सी का नंबर जो है वो है P M R seven three five A. तो इस आई सी के अंदर यहाँ पे V D D L four यानी कि जो एल डी ओ फोर बनेगा वो यहाँ से बनेगा। तो ये एल डी ओ फोर बनाने के लिए इस आई सी में आ रही है। यहाँ पे कैपेसिटर भी यूज किया गया है C one six one nine, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं। इसका जो लोकेशन है वो कहाँ है इसको हम लेआउट में फाइंड कर लेते हैं। तो ये जो लोकेशन है इसका यहाँ पे है, और आई सी का पार्ट कोड क्या था इसका सी पंद्रह जीरो एक, तो ये सी पंद्रह जीरो एक जो है उसको भी हम फाइंड कर लेते हैं, ये सॉरी you पंद्रह जीरो एक।
हाँ, यू पंद्रह जीरो एक ये वाली है। तो ये वाली आईसी जो है वो यहाँ पे है यू पंद्रह जीरो एक, जो कि एक अलग से एक आईसी बनाई है जिसके अंदर यहाँ पे कुछ एलडीओ सप्लाई जो है वो आउटपुट करा रही है, ठीक है। यानी कि तो डबल पावर आईसी वाला फ़ोन है, इसके अंदर दो पावर आईसी यूज़ की गई है। तो यहाँ पे भी ये सप्लाई जो है ये आ रही है, ठीक है। तो हमने पहले देखा कि वही आईसी में वापस जा रही थी एलडीओ बनाने के लिए। दूसरा हमने देखा कि यहाँ पे भी ये जो लाइन जो है वो आ रही है, और ठीक है, और तीसरी और कहीं भी जा रही है नहीं, उसको हम चेक कर लेते हैं। सॉरी, यहाँ से मुझे सेलेक्ट करना था। तो यहाँ पे एक एलडीओ बनाने के लिए आया है, लेकिन ये मैं ऑलरेडी बोर्ड में देख चुका हूँ। ये वाला एलडीओ जो है वो कंपनी ने यूज़ नहीं किया है, यानी कि ये जगह जो है खाली है, इसका यूज़ नहीं किया गया है, तो हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब इतनी चीज़ें हमने यहाँ पे देखी। अब इसका हम ड्राइंग बना के इसको समझते हैं कि ये लाइन जो है कहाँ कहाँ पे जा रही है और कहाँ पे वोल्टेज दे सकते हैं और कैसे हम इस फॉल्ट को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आईसी बना लेता हूँ। हमारी आईसी जो है ये है P M six three seven five और इसका पार्ट कोड है यू बारह जीरो एक ई, ठीक है। तो इसको हम पहले बना लेते हैं यहाँ पे। तो ये आ, मैंने आ, यहाँ पे आईसी बना ली है, देखिए यू बारह जीरो एक P M six three seven five, ठीक है। अब इसके अंदर से जो लाइन निकल रही है वो कहाँ पे जा रही है, तो we switching S seven ये वाली जो लाइन है वो हमारी जो यहाँ से स्विचिंग सप्लाई जो है बक सप्लाई वो यहाँ से आउटपुट हुई है, जिसके अंदर एक लगी हुई है बक कॉइल जो कि एल तेरह ग्यारह ये नंबर की है, और इसके अंदर हमने देखा कि तीन कैपेसिटर है जिसमें से एक कैपेसिटर एन सी है, यानी कि दो कैपेसिटर हमको बनाने पड़ेंगे। तो उसकी हम ड्राइंग बना लेते हैं। तो यहाँ से जो है हमारा we switching S seven जो है वो यहाँ से हमारा निकल रहा है, ठीक है। उसके अंदर हम क्या क्या लगाएंगे, तो एक लगाएंगे हम बक कॉइल, तो ये बक कॉइल हमने लगा दी जिसका पार्ट कोड है एल तेरह ग्यारह और zero point forty seven micro henry की ये यहाँ पे बक कॉइल लगी हुई है, ठीक है। इससे आगे बढ़ते हैं, इसका एक जो है फीडबैक जो है वो यहाँ पे रिटर्न आ रहा है, ठीक है। और दूसरा क्या है, तो दूसरे इसके अंदर दो कैप लगे हुए हैं, एक है C one three three seven जो कि टेन माइक्रोफेराडे का है, और एक है C one three three eight और ये भी टेन माइक्रोफेराडे का है। और अब ये लाइन जो है वो आगे जा रही है, आगे कहाँ जा रही है, तो यहाँ से हम इसको करते हैं नेक्स्ट। तो ये वापस आई है इसी आईसी के अंदर P M six three seven five और पार्ट कोड है इसका यू बारह जीरो एक। इसी के अंदर ये लाइन जो है वापस आई है। तो पहले हम इसको बना लेते हैं कि ये लाइन जो है यहीं पे वापस आ रही है। इसी के अंदर क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ से एलडीओ सप्लाई जो है वो आउटपुट करानी है, एलडीओ एल नाइन से लेके एल सिक्सटीन तक, ठीक है। ये सारे एलडीओ सप्लाई जो है वो इसी आईसी में से वापस से आउटपुट होंगे, ठीक है। और अब कहाँ जा रही है तो इसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ से हम इसको करते हैं नेक्स्ट।
तो ये इस आईसी में आ रही है जिसका नाम है P M R seven three five A और इसका पार्ट कोड है यू पंद्रह जीरो एक। तो ये भी हम बना लेते हैं। यहाँ से ये जो लाइन है हमारी जाएगी और वहाँ पे एक लगा हुआ है कैपेसिटर, जो मैं आपको बताना भूल गया, वन सिक्स वन नाइन, ये वन माइक्रोफैराडे का कैपेसिटर है। और इसके बाद ये लाइन जो जा रही है इस आईसी के अंदर जा रही है, ठीक है। इसके अलावा और कहीं जा रही है तो इसके अलावा और कहीं मेरे ख्याल से नहीं जा रही है। कैपेसिटर हो गया। उसके बाद जो मैंने दिखाया था आपको ये एल डी ओ, लेकिन इसका बोर्ड के अंदर कहीं यूज किया गया नहीं है, यानी कि एन सी रखा है, ये कंपनी ने यूज नहीं किया है। तो बहरहाल बहरहाल इसकी हमें ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है। अब इतनी जगह पे जो है हमारी लाइन गई है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इस पर कहाँ पे वोल्टेज दे सकते हो, कितनी चीज़ें शॉर्ट हो सकती है। तो सबसे पहले हमने ये बक कॉइल निकाल दी, यानी कि ये साइड का पूरा मामला हमारा ओके है। जो प्रॉब्लम है हमारा वो यहाँ से लेके या इस आईसी में हो सकता है, या तीन में से कोई कैपेसिटर शॉर्ट हो सकता है, ठीक है, ये आईसी खराब हो सकती है, या फिर यहाँ से ये लाइन जाएगी और इसी आईसी में वापस जाएगी, तो इस आईसी का ये बॉल अगर शॉर्ट हो गया होगा तो भी आपको यहाँ पे शॉर्टिंग दिखाएगी, ये हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारे पास अभी तीन चीजें हैं। तो हम क्या करेंगे कि एक तो हम डायरेक्ट इस पे वोल्टेज दे के भी हम इसको कर सकते हैं और ऐसे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। सेवेंटी एटी परसेंट अगर आप यहाँ पे वोल्टेज दोगे तो या तो ये आईसी हिट होगी, या तो ये आईसी हिट होगी, या तो ये कंपोनेंट कोई ना कोई हिट होने वाला है। तो ये फॉल्ट इस तरह से भी आप पकड़ सकते हो। लेकिन इसमें रिस्क फैक्टर कितना है कि सपोज आप यहाँ से वोल्टेज देते हो, कुछ वोल्टेज आपने दे दिया, सपोज यहाँ पे दो वोल्टेज की लाइन है, आपने दो वोल्टेज दे दिया, पाँच एम्पियर दे दिया, ठीक है। तो हो सकता है कि यहाँ पे नीचे कोई बॉल इस आईसी के अंदर शॉर्ट है और जिसके अंदर ज़्यादा वोल्टेज या ज़्यादा एम्पियर जाएगा तो उसका नीचे का पैड भी जल सकता है। सेम कंडीशन इस आईसी के अंदर भी हो सकती है। और कई कई बार यहाँ पे सीपीयू में जा रही होती है लाइन, तो हम लोग तो जो हमारा तरीका है वो यही है कि अगर कोई आईसी के अंदर जा रही है तो सबसे पहले आईसी को निकाल के उसको सेव कर लो, क्योंकि हम दूसरी आईसी क्यों डालें। अगर हो सकता है चलो पेड़ नहीं जले लेकिन आईसी खराब हो सकती है, तो ऐसा रिस्क लेना ही नहीं है हमें। तो सबसे पहले हम इन दोनों आईसी को वन बाय वन निकालेंगे, हो सकता है इससे हमारी शॉर्टिंग जो है वो हट जाए। और अगर इससे शॉर्टिंग नहीं हटती है तो फिर हमारे पास बचते हैं तीन कंपोनेंट, फिर हम वोल्टेज दे सकते हैं, उसमें से जो कंपोनेंट होगा वो हमारे सामने आ जाएगा। या हम ऐसा कर सकते हैं कि तीनों कंपोनेंट को वन बाय वन पहले निकालें, फिर हम देखें कि कंपोनेंट का प्रॉब्लम नहीं है, आईसी का है, तो ये दोनों तरफ से आपको आईसी पे तो वापस आना ही आना है, कंफर्म है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये काम करेंगे कि हम इसकी आईसी को दोनों को रिमूव कर लेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये आईसी के अंदर अगर शॉर्टिंग है तो वो शॉर्टिंग की वजह से पूरी आईसी या उसके नीचे का पैड खराब हो जाए और फिर हम वो फ़ोन जो है उसको हम वापस से हम लाइव नहीं कर सकें, तो ऐसा रिस्क नहीं लेना है। इसलिए मैं यही चाहूँगा कि पहले हम इन दोनों आईसी को रिमूव करेंगे और फिर बाद में हम वहाँ पे वोल्टेज देंगे, अगर शॉर्टिंग नहीं हटा तो। अगर शॉर्टिंग हट गया तो बात कोई टेंशन वाली नहीं है, ठीक है। तो हम इसका प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं कि शॉर्टिंग कहाँ पे है।
तो ये एक आईसी है बोर्ड के अंदर जो हमने देखा हो, और ये दो जो कंपोनेंट है, एक तो जगह खाली है, दो कंपोनेंट है, और तीसरा कंपोनेंट जो है वो ये वाला है, और जो एल डी ओ की जगह है वो ये वाली है जहाँ पे एल डी ओ यूज़ नहीं किया गया है। तो ये सारे लोकेशन जो है हमने देख लिए सबसे पहले। अब सबसे पहले हम ये वाली आईसी जो है इसको हम उठाएंगे और दूसरी आईसी को भी उठाएंगे, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि हम लोग ने फॉल्ट पहले ही फाइंड कर लिया था, तो ये आईसी दोनों रिवॉल्व करके हमने वापस लगाई है और फिर हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये आईसी को उठाने में टाइम नहीं लगेगा, हम इसको फ्लक्स लगा के इसको हिट करके आईसी को निकाल लेते हैं, क्योंकि जो इसका शॉर्टिंग है वो हम पहले ही फाइंड कर चुके हैं, जैसे मैंने बताया है, ऐसा कोई ट्रिक वगैरह नहीं है इसके अंदर। तो ये आईसी को हम पहले हटा लेते हैं। दोस्तों ये इस तरह से अगर आप आईसी उठाते हो बनी हुई हो तो इसको रिवॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमारे यहाँ जो लड़के हैं वो वापस उसको वैसे ही बिठा देंगे और ये प्रॉपर काम करेगी, इसको रिवॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरह से अगर आप आईसी उठाते हो, लेकिन आपको ये देख लेना है कि उसके पीछे की साइड में या कहीं सी पी यू वगैरह नहीं है, नहीं तो वो लीकेज हो जाएगा। तो क्योंकि इसमें थोड़ा टाइमिंग आपको देना होता है, प्रॉपर बॉल पिघल जाए फिर आपको उठाना होता है। तो इसके लिए आपका एक अंदाज़ा होना चाहिए कि किस टाइम पे आपका बॉल जो है वो प्रॉपर पिघल गए हैं, और फिर जब आप आईसी उठाते हो तो उस आईसी को रिवॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे ही बिठा दो कि वो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी। लेकिन ये आपकी स्किल के ऊपर डिपेंड है, तो ये एक चीज़ ध्यान रखना है। तो ये दोनों आईसी हमने हटा ली है। अब हम इसको क्लियर करेंगे और फिर वापस यहाँ पे जो है हम रोजिन को अप्लाई करेंगे और फिर हम जो है इसको वोल्टेज दे के हम देखेंगे, क्योंकि मैंने जैसा बताया कि आईसी का फॉल्ट नहीं था, ये कंपोनेंट का फॉल्ट ही था, लेकिन आईसी उठाना ज़रूरी है। बस ये आपको दिखाने के लिए स्पेशल मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि अगर ये लाइन अगर सीपीयू वगैरह में जाती होती तो हो सकता है, अगर आईसी तो एक बार आपकी ख़राब हो गई पावर आईसी तो आप चेंज भी कर सकते हो, लेकिन जब सीपीयू या ई एम एम सी आपका डैमेज हो जाए तो ऐसी कंडीशन में फिर फ़ोन को रिकवर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा हमें नहीं करना है, रिस्क वाला कोई भी काम नहीं करना है, एकदम सेफ्टी से काम करना है। तो उसी के लिए देखिए अभी हमने ये रोजिन जो है इसको यहाँ पे ये दो कंपोनेंट है इस पर अप्लाई कर दिया, और एक जो है वो नीचे का कंपोनेंट है वहाँ पे भी हम अप्लाई कर देते हैं थोड़ा सा। और देखिए रोजिन जो है वो प्रॉपर तीन कंपोनेंट है तो तीनों पे लग गया है, ठीक है। हालांकि तीन कैपेसिटर निकाल के भी ये मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता था, लेकिन सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि अगर सीपीयू वगैरह हो तो आप इस चीज़ का ध्यान रखा करें। देखिए यहाँ पे हमने ये वोल्टेज दिया है, वोल्टेज मैंने दो दिया है यहाँ पे, और एम्पियर जो है मैंने यहाँ पे पाँच दिया हुआ है, क्योंकि अब कोई रिस्क फैक्टर नहीं है हमारे पास। अगर कंपोनेंट जल भी जाता है तो हमें टेंशन नहीं है। देखिए ये ये कंपोनेंट जो है वो पिघल गया, तो ये कंपोनेंट जो है इसको हम निकाल देंगे। रोजिन को पहले थोड़ा क्लियर कर लेते हैं और फिर हम जो इस कंपोनेंट को है वो निकालते हैं।
इसको हमने प्रॉपरली क्लीन कर लिया है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई करेंगे और इस कंपोनेंट को उठा लेंगे। फ्लक्स आ गया, ये कंपोनेंट हमारा रिमूव हो गया। पीसीबी को थोड़ा ठंडा कर लेते हैं और फिर हम जो है इसका चेकिंग कर लेंगे। बोर्ड हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि इसमें शॉर्टिंग है या निकल गई है। दोनों साइड अब कोई लोड नहीं है, यानी कि एक साइड आईसी है निकल गई है, दूसरी साइड भी आईसी है वो भी निकल गई है, तो मतलब इस पर कोई लोड नहीं है। तो अब ये ऑयल दिखाएगा, यानी कि इस पर कोई वैल्यू आना चाहिए नहीं, क्योंकि सिर्फ दो कैपेसिटर है। देखिए इधर ऑयल आ गया, उधर की साइड भी आईसी निकल गई है तो उधर भी ऑयल आ गया, यानी कि दोनों साइड से ऑयल आ गया, मतलब जो हमारा शॉर्टिंग है वो हट गया है। ये ऑयल आ गया, इधर भी ऑयल आ गया, दोनों साइड से हमारी शॉर्टिंग जो है हट गई। अब आईसी जो लगाने की है दोस्तों, इसको मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में कर देता हूं ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और आपको पूरी चीज़ जो है वो समझ में आ जाए। तो अब दोनों आईसी को जो है हम यहाँ पे हम प्लांट कर देंगे और फिर जो है हम इस फ़ोन को ऑन करके देखेंगे। तो ये आईसी का जो पार्ट है इसको मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में कर देता हूँ ताकि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो।
दोस्तों हमने लगा दी है दोनों आईसी और अब हम इसको फिटिंग करके देखते हैं कि हमारा फ़ोन जो है वो ऑन कंडीशन में आ गया है या नहीं। ये फिटिंग हो गया है, ये एम आई का लोगो आ गया है। दोस्तों इसी तरह के वीडियो आगे भी आपको मिलते रहेंगे और स्टूडेंट भी हमें बना के काफ़ी सारे वीडियो भेज रहे हैं, लेकिन आ, कई सारे स्टूडेंट को इतना एक्सपीरियंस नहीं होता है, तो उतना अच्छा क्वालिटी का नहीं होता है, तो मैं उसको नहीं रखता हूँ। लेकिन जैसे जैसे मैं उन लोगों को ट्रेन कर रहा हूँ तो बहुत सारे वीडियोज़ आने वाले हैं दोस्तों, तो रेडी हो जाइए। देखिए ये जो सेट है हमारा वो कम्प्लीटली ऑन हो गया है और देखिए ये प्रॉपर काम कर रहा है। ठीक है, सब सब कुछ ओके है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके बताइएगा हमें, और आगे भी ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो विदाई लेता हूँ मैं आपसे, तब तक के लिए गुड बाय।